हेलो एवरिवन कैसे आप सब आप सब का अपने चैनल में स्वागत है आज मैं आपको गोतम भुद्जी के महान विचारों से अवगत करवाने जा रहा हूं तो शुरू करते हैं वह विक्ती जो 50 लोगों से प्रेम करता है उसके पास 50 संकट है और जो विक्ती किसी से भी प्रेम नहीं करता उसके पास कोई संकट नहीं है नेक्स्ट अगर आपको मौक्श पाना है तो आपको खुद ही मेनत करनी होगी दूसरों पर निरबर्ध मत रहिए सूरज, चांज और सत्य यह तीन चीज़े हैं जो ज़्याद देर तक छुप नहीं सकती जो क्रोधित करने वाले विचारों से मुक्त है उन्हें निश्चे ही शान्ती प्राप्त होगी सुसत्य सबसे बड़ा उपार है, संतोष सबसे बड़ा धन और वफादारी सबसे बड़ा संबंध है मैं यह कभी नहीं देखता कि क्या किया जा चुका है, मैं सदैव देखता हूँ कि अभी और क्या किया जाना बाकी है समस्या क्रोध से नहीं बल्कि आपके विचार से है जैसे ही आप क्रोध के विचारों को बुला देंगे वैसे ही क्रोध गायब हो जाएगा बिना स्वसत्य के जीवन बिकार है वैक एवल एक पीड़ा की स्थिति और मोद की च्छवी के समान है आप कितना भी शांती को तलाशते रहें पर वो आपके अंदर ही है चोटी चोटी नदियां शोर मचाती हैं जबकि विशाल मासागर शांत रहता है जदि आप अपना मार्ग नहीं बदलेंगे तो निश्चित ही आप वहीं पहुँच जाएंगे जहां आप जा रहे हैं नेक्स्ट कई हजार खोकले शब्दों से अच्छा केवल वह एक शब्द है जो मन में शांती लाए नेक्स्ट अगर आपको मन की शांती चाहिए तो दूसरों से इस्ष्या करना छोड़ दे नेक्स्ट आपका ऐस सत्यवादी होना ही आपकी विफलता का मुख्य कारण है तो आपको गोतम बुद्ध जी के विचार कैसे लगे अगर वीडियो पसंद आईए तो वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बैल वाला बटन जरूर दबा दें ताकि हम ऐसी कोई और वीडियो डालें तो उसकी नोटिविकेशन आपको मिल जाए थैंक यू